Hey guys welcome back to my channel तो गाइस आज की इस वीडियो में रिव्यू करेंगे इस एच एन बी के पूरे आर्ट मटेरियल किट का, जिसके अंदर सारी graphite charcoals pastel pencils willow charcoal मतलब सारा कुछ है इसके अंदर। तो बताऊँगा आपको मैं किस तरह की हैं ये, और इसका GIVEAWAY भी करेंगे तो आप में से किसी एक को मिल जाएगा। पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर है क्या क्या और उनकी क्वालिटी किस तरह की है, और उसके बाद GIVEAWAY के बारे में बात करते हैं। सो गाइज़ ये है एच एन बी का आर्ट मटेरियल केस, जो कि कुछ इस तरह का है। काफ़ी मोटा है, काफ़ी हैवी भी है, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे मटेरियल्स हम रख सकते हैं। तो चलो गाइस इसको ओपन करते हैं। सो यहाँ से कुछ इस तरह से ओपन होता है। तो अंदर से कुछ इस तरह का है। यहाँ पे एक छोटी सी स्केच बुक भी है, जिसको भी साइड में रखते हैं एक बार। यहाँ पे हैं ग्रेफाइट पेंसिल्स, जो कि ट्वेल्व पेंसिल्स हैं। ये है फाइव एच, तो फाइव एच से लेके एट बी तक I think, हाँ एट बी तक, फाइव एच से लेके एट बी तक ट्वेल्व ग्रेड्स की इसमें पेंसिल्स हैं। और यहाँ पे ये बॉक्स है, इसके अंदर है विलो चारकोल। सो गाइस ये हैं विलो चारकोल्स जो कि इसके अंदर हैं। मैं निकाल नहीं रहा, मेरे हाथ खराब हो जाएंगे। ये I think टूट रखे हैं। उससे नीचे यहाँ पर हैं ये चारकोल स्टिक्स, जो कि तीन चारकोल स्टिक्स हैं, soft, medium and hard. And यहाँ पर हैं ग्रेफाइट स्टिक्स, ये भी तीन ही हैं, सॉफ्ट, मीडियम एंड हार्ड। ये काफ़ी क्यूट सी हैं, छोटी छोटी। ये है एक normal eraser H N B का, ये सारा एच एन बी का ही है। और ये है नीडेड इरेजर। ये है वुडलेस ग्रेफाइट जो कि टूट रखी है, एक सिक्स भी है और एक एट भी है, दो हैं, दोनों टूट रखी है। और ये है तीन charcoal, soft, medium and hard, कुछ इस तरह की है। और चार हैं इसमें पेस्टल पेंसिल्स, जो कि डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में हैं। चार कलर हैं, एक ब्लैक है, रेड ब्राउन है, सेपिया है, ग्रे है। एक है पेंसिल एक्सटेंडर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। दो हैं पेपर स्टम्प्स, साइज देख लो किस तरह के हैं, एच एन बी लिखा हुआ है इनके ऊपर। एक है कटर जो कि कुछ इस तरह का है। और यहाँ पे है एक शार्पनर जिसके अंदर दो होल्स हैं, एक छोटा होल है, एक बड़ा होल है। बड़ा होल I think इसके लिए है, पेस्टल पेंसिल्स के लिए, और छोटा वाला नॉर्मल पेंसिल्स के लिए। यहाँ पे एक और शार्पनर है जो कि इससे छोटा है और ये प्लास्टिक का है, तो ये कुछ इस तरह का है। और यहाँ पर था सैंड पेपर जो कि मैंने पहले ही निकाल लिया था क्योंकि मेरे को ज़रूरत थी, तो ये मैं यूज़ कर रहा हूँ फ़िलहाल। तो पेंसिल शार्प करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। और ये हैं सॉफ्ट पेस्टल्स, छः सॉफ्ट पेस्टल्स हैं इसके अंदर, और सब के सब टूट रखे हैं बीच बीच में से। और लास्ट में है ये स्केच बुक जो कि H N B sketch paper लिखा हुआ है, बट ये एक्चुअल में स्केच पेपर नहीं है, ये है नॉर्मल पेपर जो कि हमारा प्रिंट वाला पेपर होता है, वही इसकी क्वालिटी है, बिल्कुल भी रफ नहीं है, बस ऐसे ही लिख रखा है स्केच पेपर। सो गाइस यही सभी मटेरियल्स इसके अंदर हमको मिल जाते हैं। तो अब बात करते हैं इनकी क्वालिटी के बारे में कि किसकी कैसी क्वालिटी है। मैंने पहले यूज़ करके देख रखे हैं, उसके हिसाब से मैं आपको बताता हूँ। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं ग्रेफाइट पेंसिल्स के बारे में। तो मैंने तीन पेंसिल्स लिए हैं, एक है फाइव एच, एक है थ्री बी और एक है एट बी। सो इसी शार्पनर से शार्प करते हैं जो किसी के साथ में आया था एच एन बी का। शार्प तो हो गई गाइस, बट उतना ज़्यादा स्मूथ नहीं लगा था शार्प करने में, काफ़ी हार्ड हार्ड पेंसिल। तो चलो गाइस अब शेड भी करके देख लेते हैं, थ्री बी देखते हैं।
अब एट बी देखते हैं। सो गाइस ये है थ्री बी और ये है एट बी और दोनों में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा होगा। इसकी एट बी ज़्यादा स्मूथ नहीं है, इसी की तरह लग रही है same same. Now let's try five H. हाँ ये तो बिल्कुल ही लाइट है। एट बी की डार्कनेस देखते हैं प्रेशर का अप्लाई करके। मैं काफ़ी ज़्यादा प्रेशर का अप्लाई कर रहा हूँ, फिर भी ज़्यादा डार्क नहीं हो रही है। थ्री बी करके देखते हैं। सो गाइस ये है एट बी और ये है थ्री बी, आप खुद ही देख लो। अगर मैं टॉम्बो की सिक्स बी यूज़ करूँ, हाँ गाइज़ ये तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, बट ये बिल्कुल भी ज़्यादा स्मूथ नहीं लग रही मेरे को। अब प्रेशर का अप्लाई करते हैं इसमें। एच एन बी की इतनी डार्क नहीं हो पा रही थी प्रेशर का अप्लाई करने पे। सो गाइस अगर मैं ग्रेफाइट पेंसिल्स की बात करूँ, शेडिंग तो अच्छे से हो पा रही है वैसे, जैसे कि आप देख सकते हैं, बट ग्रेड्स सही नहीं है, जैसे कि थ्री बी और एट बी देख सकते हैं, ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिख रहा है। Now let's try charcoal stick, एक ही ट्राई करते हैं सॉफ्ट वाली। ये तो गाइस काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। अब ग्रेफाइट स्टिक देखते हैं, ये भी गाइस स्मूथ नहीं है, नॉर्मली हैचिंग वगैरह करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इरेजर, इरेजर भी अच्छी क्वालिटी का नहीं है, काफ़ी हार्ड हार्ड सा है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड सा है। सो अब चारकोल पेंसिल ट्राई करते हैं, शार्प करते हैं सबसे पहले तो इसको। सो गाइस सॉफ्ट चारकोल तो अच्छे से शार्प हो गई है, टूटी तो नहीं एक बार भी। तो अब ट्राई करते हैं कितनी सॉफ्ट है ये। टूटी है ये तो। चारकोल भी गाइस ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। एंड गाइस पेपर स्टम्प तो सही होंगे because इससे ज़्यादा ब्रांड का फ़र्क नहीं पड़ता, because सारे पेपर के ही होते हैं। एंड गाइस जो पेंसिल एक्सटेंडर है वो भी काफ़ी बढ़िया है, मेरे पास पहले भी था तो ये मैं यूज़ भी कर रहा हूँ, मेरे पास है ऑलरेडी, तो ये तो काफ़ी बढ़िया है। सो अब सॉफ्ट पेस्टल देखते हैं किस तरह का है। ये भी गाइस ज़्यादा स्मूथ नहीं है। एंड गाइस अब बात करते हैं इस केस की। तो अगर मैं केस की बात करूँ तो केस काफ़ी बढ़िया है, ये काफ़ी मजबूत है। और यहाँ पे इसके ये पट्टा सा लगा हुआ है और यहाँ पे भी, तो ये काफ़ी सॉलिड है। अगर आपको इस तरह से अपनी पेंसिल्स रखनी है, यहाँ पे पेंसिल रख सकते हैं, जैसे पेंसिल एक्सटेंडर, मतलब सारा कुछ इसमें आप डाल सकते हैं अपना। ये वाला नहीं <laughs> बट अपने जो अच्छे वाले मटेरियल्स हैं वो डाल सकते हैं। और अगर इस तरह की कोई छोटी सी आपके पास स्केचबुक है अच्छी क्वालिटी वाली, तो वो आप इसमें डाल सकते हैं इस तरह से और फिर बंद कर सकते हैं। सो गाइस ऑनेस्टली बताऊँ तो इसके अंदर मटेरियल एक भी ढंग का नहीं है। <laughs> पेंसिल्स दिखाई मैंने आपको, चारकोल पेंसिल दिखाई मैंने आपको, आपको खुद ही चल गया होगा पता किस तरह के प्रोडक्ट्स हैं इसके अंदर। सो गाइस मैं तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, अगर आप प्रोफेशनल वर्क करते हैं तो इस तरह की आप किट कहीं से बाय करो, नॉर्मल पेंसिल्स यूज़ करो जो कि अच्छे अच्छे ब्रांड्स होते हैं, स्टेडलर, टॉम्बो, फैबर कैस्टल या फिर जो भी जाने माने पॉपुलर ब्रांड्स हैं वही यूज़ करो। इस तरह के आपको और बहुत जगह मिल जाएंगे, जैसे कि अमेजोन पे भी इस तरह के बहुत सारे, ओनली एच एंड बी नहीं और भी काफ़ी ब्रांड्स आते हैं, चाइनीज़ ब्रांड्स जो कि आपको ऑफलाइन भी कई जगह मिल जाएंगे। सो आप ना ही बाय करो तो सही रहेगा, because काफ़ी सस्ते सस्ते मिल जाते हैं, दो दो तीन तीन हज़ार में मिल जाते हैं। अगर आप किसी अच्छे ब्रांड पे जाओगे ना, फैबर कैस्टल जैसे है नाइन थाउजेंड, उसकी एक किट आती है पूरी, वो काफ़ी महंगी आती है, अराउंड टेन थाउजेंड फिफ्टीन थाउज़ेंड तक की आती है और ये दो तीन तीन हज़ार में भेज देते हैं सब कुछ। <laughs> तो ऑब्वियसली गाइस काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलता है, बट Beginners के लिए काफ़ी बढ़िया, because इसके अंदर सब कुछ है। Graphite, charcoal, pastel pencil, paper stump, pencil extender, eraser, kneaded eraser, sharpener, charcoal stick, willow charcoal, सब कुछ है इसके अंदर जो कि Beginners यूज़ कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। सो बेसिकली ये GIVEAWAY उन्हीं के लिए है एक्चुअल में जो कि Beginners है, जिनको एक्चुअल में चाहिए है। तो आपने बस कमेंट करना है इस वीडियो पे कि आपको ये क्यों चाहिए, और मैं रैंडमली कमेंट पिकर वाली साइड से एक कमेंट चूज़ करूँगा तीन दिन बाद, और मैं आपको अपने व्लॉग में दिखा दूँगा कि कौन है विनर। बस सिंपली आपने इस वीडियो पे कुछ भी कमेंट करना है कि आपको ये क्यों चाहिए। और जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं उनको तो मैं बिल्कुल भी कमेंट नहीं करूँगा, आप मत करना कमेंट। <laughs> जो Beginners हैं जिनको एक्चुअल में चाहिए वही करना। और गाइस एक बात और मुझे कहनी थी GIVEAWAY से रिलेटेड, जो कि ध्यान से सुनना। मतलब काफ़ी लोग ना, जैसे मैंने अभी सकुरा का GIVEAWAY किया था मेरे कॉम्बो पैक का, तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि आप उनको दे दो जो डिज़र्व नहीं करते, <laughs> जिनके आर्ट वर्क इतने अच्छे अच्छे नहीं हैं, जो Beginners हैं, आप उनको देते हो। काफ़ी लोगों के मेरे पास कमेंट आ रहे हैं जो कि प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं, काफ़ी अच्छा काम करते हैं, उनके मेरे पास ये कमेंट्स आ रहे हैं कि जो लोग डिज़र्व नहीं करते आप उनको दे रहे हो। <laughs> तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं होता। डिज़र्व क्या, मान लो कोई आर्टिस्ट है, कोई बिगनर है, वो बना रहा है और आप बना रहे हो, तो इसका मतलब ये थोड़ा ना होगा कि वो डिजर्व नहीं करता, आप डिजर्व करते हो। कोशिश तो वो भी कर रहा है, कोशिश आप भी कर रहे हो, आपको पता है किस तरह से बनाना, आपको एक्सपीरियंस है, वो टेक्निक्स के बारे में पता है, उसको नहीं पता, बट बना तो वो भी रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो डिजर्व नहीं करता, आप डिजर्व करते हो। इन GIVEAWAYs में तो बस लक के ऊपर डिपेंड करता है, बस आपने कमेंट किया, रैंडमली एक कमेंट होता है, वो चूज़ होता है, उसके हिसाब से मैं दे देता हूँ। अगर मैं देखूँ उसकी ड्राइंग तो इतनी अच्छी है, उसकी नहीं है, इस तरह से मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा, because मेहनत तो सभी कर रहे हैं। तो हाँ गाइस, बस यही कहना था और यही GIVEAWAY है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप चेक करना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, <laughs> banggood dot in, डालना तो पड़ेगा, उन्होंने भेजी है। तो हाँ बस मिलते हैं गाइस जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए do practice, do improve, take care and thank you so much for watching.